गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज हम URDU ग्रामर में से, जो कि चौथी जमात के लिए है, इसमें से हम सफ़ा नंबर दो करेंगे। लफ्ज़, कलमा और जुमला की तारीफ़। अभी हम देखेंगे लफ्ज़। लफ्ज़ क्या होता है? इंसान के मुँह से निकली हुई हर आवाज़ को लफ्ज़ कहते हैं। मसलन अगर मैं आपका नाम ही लेती हूँ, सपोज़ अगर मैं कहती हूँ अली, अली जो है वो लफ्ज़ है, एक तरह से एक लफ्ज़ है। या मैं पेंसिल कहती हूँ तो वो क्या है? लफ्ज़ है। अगर मैं उनको, उन अल्फाज को तोड़ती हूँ, जैसे कि अली है, अली एक नाम है, लफ्ज़ ही है, ऐन, लाम और छोटी ए, अ ल ई अली, तो वो क्या है? लफ्ज़ है। और हरूफ से ही एक लफ्ज़ बनता है। एक से ज़ायद हरूफ को मिला कर लिखें तो लफ्ज़ बनता है। जैसे कि मैंने अली का नाम बताया आपको कि अ ल ई अली, हरूफ को मिलाकर अली का, अली एक लफ्ज़ बना। हरूफ किसी ख़ास तरतीब से मिलें तो लफ्ज़ बनते हैं, जिनका जिनका कुछ मतलब भी होता है। ठीक है, मसलन अब ये देखिए, अहमद नाम है, अहमद, ये हरूफ को मिलाकर क्या बना? अहमद। अ ह म द अहमद, अहमद नाम बना। और एक और है, एग्जाम्पल्स तो बहुत सारी आप इसमें जो भी आप मुंह से निकालेंगे लफ्ज़, वो क्या है आपके लिए लफ्ज़ की ही वो कंसीडर लफ्ज़ ही कंसीडर किया जाएगा। अब जैसे कि अकबर, अ क ब र अकबर, अ क अ ब र बर अकबर, ये हरूफ है, हरूफ को मिलाकर अकबर बना लफ्ज़। फिर देखते हैं तारीफ। इंसान के मुंह से निकली हुई हर आवाज़ को लफ्ज़ कहते हैं। ठीक है, अब जैसे मेरे मुंह से चलो अहमद मैंने निकाला है, वो क्या है? अहमद। अब ये हरूफ को मिलाकर मिलाकर लिखें तो लफ्ज़ बनता है। हरूफ किसी ख़ास तरतीब से मिले तो लफ्ज़ बनते हैं। ये भी नहीं है कि आप इसको पहले लिख लें या इसको बाद में लिख लें और वो लफ्ज़ ही ना प्रॉपर बने जिसकी आपको समझ ही ना आए। हरूफ को मिलाना भी है तो एक ख़ास तरतीब से। अगर मैं इसको इस हे को पहले लिख देती हूँ तो हाँ हामिद बन जाएगा, लेकिन क्या है फिर भी हम कुछ अल्फाज में गलती आ जाती है लिख, लिखने में। ठीक है, अब आ जाएं कलमा। कलमा की तारीफ़ क्या है? लफ्ज़ की जमा अल्फाज है। लफ्ज़ की जमा अल्फाज हैं जिनके कुछ मायने होते हैं, उन्हें कलमा कहते हैं। ठीक है? जिनके कुछ मायने होते हैं, उसे कलमा कहते हैं। और जिनके कोई मायने ना हो, उसे हम मोहमल कहते हैं। हमें इन्हें कलमे में से क्या है? जैसे चाय। चाय की तो आपको समझ आ रही है, इसके कुछ ना कुछ तो मायने आई, जो हम चाय पीते हैं वही चाय है ना। अब वाई क्या है? कुछ भी नहीं। चाय वाई तो कुछ नहीं है ना। गप गपशप गपशप तो हम करते हैं। पानी पानी की भी हमें समझ आ रही है, क्या आपको शानी की समझ आ रही? नहीं। जिन अल्फाज की कोई समझ ना हो उसे हम मोहमल कहते हैं। उन्हें क्या कहते हैं? मोहमल। जैसे ये क्या है? इस अल्फाज की हमें समझ आ रही है चाय। ये क्या है? हमारा कलमा है। ठीक है? अब वाई क्या है? इसकी हमें कोई समझ नहीं आ रही। चाय वाई। ये क्या है? जिनके कुछ मायने हो ये हम, इसकी हमें समझ आ रही है। गप, शप, पानी शानी। अब ये क्या हो गए? मोहमल। जिन अल्फाज के मायने नहीं होते उन्हें मोहमल कहते हैं। जैसे वाई, शब, शानी। ठीक है? ये क्या है? मोहमल है। जैसे मैंने आपको ऊपर ही बताया, चाय कलमा, वाई मोहमल। गप, कलमा, शप, मोहमल। पानी क्या है? कलमा, शानी, मोहमल। ठीक है? कलमा क्या है? लफ्ज़ की जमा अल्फाज हैं, यही कलमा जो है, जैसे चाय। जिनके कुछ मायने होते हैं उन्हें कलमा कहते हैं, और जिन अल्फाज के मायने नहीं होते उन्हें मोहमल कहते हैं। ठीक है? जिन अल्फाज के मायने होते हैं उन्हें क्या कहते हैं? मोहमल कहते हैं। जैसे कि अब आपको समझ आ गई। अब आगे लास्ट है जुमला की तारीफ। अभी जस्ट हम तारीफ इनकी करेंगे, बाद में इनकी आगे से हम इकसाम भी बाद में करेंगे। जुमला। जो अल्फाज तरतीब से लिखे गए हों इनसे कोई मतलब भी निकलता उसे जुमला कहते हैं। मसलन मैंने दूध पी लिया है, या अगर मैं इनको आगे पीछे कर देती हूँ क्या आपको इस जुमले की तर, ए, समझ आएगी? दूध पिया मैंने, ये तो अल्फाज का कोई मतलब नहीं निकलता। जुमला तरतीब में हो तो उसका कुछ उनसे कोई मतलब भी निकलता है कि मैंने दूध पी लिया है, ये समझ में आ रहा है। अब दूसरा है, बच्चों ने स्कूल का काम कर लिया है।
ठीक है? ये अल्फाज हमें दिए हुए किस, लेकिन जैसे ये ये भी अल्फाज है, ये भी अल्फाज लेकिन क्या है हम इसको तरतीब में, अब ये पूरा जुमला है, ठीक है? जुमले को तरतीब में हम लिखेंगे, अल्फाज को हम तरतीब में लिखेंगे तो जुमले की हमें समझ आती है। जो अल्फाज तरतीब से लिखे गए हों, इनका, इनसे कोई मतलब ही निकलता हो, इसे जुमला कहते हैं। ठीक है? क्या है? जुमले की तारीफ़ क्या है? जो अल्फाज तरतीब से लिखे गए हों, उन्हें, उनसे कोई मतलब ही निकलता उसे जुमला कहते हैं। मैंने दूध पी लिया है, बच्चों ने स्कूल का काम कर लिया है, आज मुझे बाज़ार जाना है। तुमने सेब खा लिया है, खा लिया था, उस्ताद ने बच्चों को सबक पढ़ाया। ठीक है? अगर, जैसे मैंने पहले आपको बताया कि अगर हम जुमले तरतीब से ना लिखें, नीचे यहाँ पे बताए हुए मैं वो भी आपको बता, दिखाती हूँ। सफ़ा नंबर दो पर ही है। अगर दर्ज बाला फ़िक्रों की तरतीब को बगाड़ दें तो वो जुमले नहीं रहेंगे और ना इनका कोई बामायनी मतलब बनेगा। मिसाल के तौर पर, बारिश हुई खूब आज, ये भी कोई समझ नहीं है, तरतीब में नहीं है। लफ्ज़ तो हैं, लेकिन जुमला तरतीब में नहीं है। दूध था गरा फोश गरा फर्श पर, गिरा फर्श पर। अगर हम जुमला अगर बनाना चाहें तो क्या बनाएँगे? आज खूब बारिश हुई तो जुमला समझ में आ रहा है। तो ये देखें, दूध फर्श पर गिरा था, जुमले की समझ आती है। तुम स्कूल ने काम कर काम लिया था कर, कोई भी समझ नहीं आ रही, जुमला तरतीब में था है ही नहीं है। तुमने स्कूल का काम कर लिया था। ज़िंदगी है नाम का मुश्किलात, ज़िंदगी नाम है मुश्किलात का, या मुश्किलात का नाम ही ज़िंदगी है। फरजाना ने मैं कंघी बालों की, फरजाना ने बालों में कंघी की। ठीक है, अब आपने क्या करना है, इनकी तारीफ जो है याद करनी है। लफ्ज़, कलमा, मोहमल और जुमला की त, इनकी तारीफ़ भी याद करनी है और अपनी नीट कॉपी पे लिखें और साथ ही इस जो है पेज नंबर थ्री को फिल भी करेंगे, इसको आपने कंप्लीट करना है। ठीक है, जैसे कि क्वेश्चन नंबर वन है, लफ्ज़ की तारीफ़ करें। सवाल क्या है, लफ्ज़ की तारीफ़ करें। जैसे कि यहाँ पर आपको ऑलरेडी दिया हुआ है लफ्ज़ की तारीफ़ और साथ उसकी मिसाल भी आप लिखेंगे। कलमा से क्या मुराद है, जिनके कुछ मायनी होते हैं उन्हें कलमा कहते हैं। जैसे चाय चाय वाय कप शप आपने पानी ये सारा मेंशन करना है। इसमें चाय, जैसे कि चाय, गप और पानी के मायनी हैं तो उन्हें कलमा कहते हैं। मुहमल से क्या मुराद है? जिनके, जिन अल्फाज के कोई मायने नहीं होते उन्हें मुहमल कहते हैं। इसकी तारीफ़ आप लिखेंगे और साथ इसकी एग्जांपल भी लिखेंगे और फिर जुमला, जो अल्फाज तरतीब से लिखे गए उन्हें इनके, इनसे कोई मतलब ही निकलता उसे जुमला कहते हैं। ठीक है? और आप ये दो जुमले इसके साथ, इसके मिसाल में लिखेंगे।